सुहाग की लंबी उम्र और बच्चों की कुशल मंगल कामना से किया जाता है Chauth Mata ka Vrat. इस दिन गणेश संकष्टी चतुर्थी का व्रत भी रखा जाता है। संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत जीवन में चल रहे संकटों को खत्म करता है और सुख सौभाग्य में वृद्धि करता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर महीने में दो चतुर्थी तिथि आती है। कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को संकष्टी चतुर्थी और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विनायक चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। दोनों ही चतुर्थी तिथि भगवान गणेश को समर्पित है। फाल्गुन मास की चतुर्थी को द्विज प्रिया संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। चौथ माता का व्रत कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को रखा जाता है। फाल्गुन मास की Chauth ka Vrat तेरह चौथ व्रत में माना जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि साल दो हज़ार चौबीस में फाल्गुन मास की Chauth ka Vrat कब रखा जाएगा, पूजा का शुभ समय क्या रहेगा तथा चांद कब निकलेगा। पंचांग के अनुसार फाल्गुन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस को देर रात एक बजकर तिरपन मिनट पर प्रारंभ होगी तथा अगले दिन यानी उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को सुबह जल्दी चार बजकर अट्ठारह मिनट पर यह समाप्त होगी। इसीलिए उदया तिथि को देखते हुए फाल्गुन मास की Chauth ka Vrat अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस को रखा जाएगा। पूजा का शुभ समय रहेगा सुबह छह बजकर अड़तालीस मिनट से सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट तक तथा शाम की पूजा का समय रहेगा चार बजकर तिरपन मिनट से छह बजकर बीस मिनट तक। चंद्रोदय समय रहेगा अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस को रात नौ बजकर बयालीस मिनट पर। वैसे तो सभी शहरों का चंद्रोदय समय अलग अलग होता है। यदि आप अपने शहर का चंद्रोदय समय जानना चाहते हैं तो उसका वीडियो भी आपको जल्द ही मिल जाएगा। तथा साथ ही फाल्गुन मास की संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा और फाल्गुन मास की चौथ माता के व्रत की कहानी भी आपको जल्द ही हमारे चैनल पर मिल जाएगी। जय श्री राधे।